So guys welcome back to another video. तो इस वीडियो में भी आप लोगों को बहुत सारे hiphop के अपडेट्स मिलने वाला है, तो वीडियो को बिना स्किप किए हर बार की तरह पूरा देखना। तो पहले हम लोग बात करेंगे हरजस के बारे में। तो हरजस का यावर म्यूजिक के साथ एक ट्रैक आउट हुआ है जिसका नाम है नो वे आउट। आप लोग अगर चाहे तो ट्रैक जाके सुन सकते हो यूट्यूब पे, मैं लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो अभी हम लोग बात करेंगे mc stan के बारे में। तो mc stan का जो रेड एफ एम के साथ इंटरव्यू आया था वो पूरा इंटरव्यू यूट्यूब पे आ चुका है, आप लोग चाहे तो चेक कर सकते हो। और उस पर mc stan ने इक्का और डिस कल्चर के बारे में कुछ बोला, आप लोग पहले सुन लो।
मेरे को बोला कि you know he told me two things. एक चीज बोला कि भाई मैं कुछ कर रहा हूँ उसके साथ, and the other thing which he said was भाई mc stan के ना हर चीज में hiphop है, उसके रिंग टोन से लेके उसके वॉलपेपर तक में hiphop है।
ब्रो लाइक मैं रिस्पेक्ट करता ब्रो इंसान का, लाइक वर्ड्स में नहीं क्या नहीं बोल सकता।
उसने मेरे को ये बोला।
और वो इंसान पे क्लीन बीम करते ब्रो पब्लिक, वो बहुत रियल है नहीं क्या का ब्रो।
हम्म
बहुत सारी चीजें हो जाती है अगर मैं उनका गाना शेयर करता तो बहुत लोग अपने इधर के लाइक भलता है ब्रो माइंडसेट अपने इंडिया का।
ठीक है, डिस से शुरू हुआ and then how how did you realise कि बस हुआ मेरे को मेरा करने का, I don't want to do anything else.
bro मैं मैं थोड़ी ब्रो डिस डिस करता, मैं नहीं लिखता ब्रो, एक एक पर्टिकुलर इंसान पे नहीं लिखता, मेरे एक्स को छोड़ के।
<laughs> तीसरे दिन तुम
<laughs>
हेट कर।
मैं पूरा इंटरव्यू का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो अभी हम लोग बात करेंगे बादशाह भाई के बारे में। तो बादशाह भाई उनके अपकमिंग एल्बम का फर्स्ट पार्ट का सारे जो ट्रैक है उसका लिस्ट रिवील कर दिया है, तो आप लोग देख सकते हो। पहले नंबर पे है तबाही, सेकंड पे है चमकीला चेहरा, थर्ड पे है होश जो कि आस्था गिल के साथ है, और फोर्थ पे है जुगनू। तो जुगनू तो रिलीज कर दिया है बादशाह भाई ने, और बाकी तीन ट्रैक कैसा होता है देखते हैं। तो आप लोग कितने एक्साइटेड है जरूर बताना। तो अभी हम लोग बात करेंगे चेन के के बारे में। तो चेन के ने फिर से कुछ स्टोरी लगाया था। तो पहले स्टोरी पे लिखा, मूड अब डैश नहीं करना होगा, मूड को कूल रखना होगा वरना मसला हो जाएगा, तलहा अंजुम। और उसके बाद की स्टोरी पे लिखा, raftaar भाई Krishna bro help us again please, Talha Yunus. तो आप लोग ये जो सर ये स्टोरी है इसके बारे में क्या सोचते हो कमेंट में जरूर बताना। तो अभी हम लोग बात करेंगे emiway Bantai के बारे में। तो emiway Bantai का एक ट्रैक आया है, आप लोग जानते हो कहाँ पर हूँ, और उस पर एक सीन है जिसपे कि एक इन्फिनिटी या एट का पिक्चर लगा हुआ है। तो उसी मैटर पे किसी ने पूछा था भाई this number eight has any significance, March eight कुछ आ रहा है, और उसी का रिप्लाई देते हुए emiway Bantai फिर से वही साइन लगाया था। और नंबर एट का नंबरोलॉजी एक्सप्लेन करते हुए कोई पेज ने पोस्ट किया था, आप लोग चाहे तो पोस्ट पॉज करके पढ़ सकते हो। और उसके बाद मैं आप लोगों को बता दूं कि कृष्णा भाई का किसी फैन ने emiway Bantai का ट्रैक के नीचे comment किया था, और comment आप लोग देख सकते हो, और comment पे emiway Bantai ने हार्ट भी दिया था। और नेजी भाई का एक नया ट्रैक आउट हुआ है जिसका नाम है हालात, आप लोग चाहे तो यूट्यूब पे जाके चेक कर सकते हो। बहुत दिन बाद नेजी भाई ने एक ट्रैक अपलोड किया, आप लोग बताना ट्रैक आप लोगों को कैसा लगा। और उसके बाद मैं आप लोगों को बता दूं जो कलमकार म्यूजिक का मैनेजर था अंकित खन्ना, वो अभी इमरान खान का भी मैनेजर है। तो आप लोग इमरान खान का जो बायो है उस पर देख सकते हो, मैनेजमेंट ए के प्रोजेक्ट। तो अभी के लिए इतना ही, मिलता है आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye and take care.